Hello everyone, welcome to Chirag MySQL DBA tutorial. इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि हम लोग Export Backup MySQL database का कैसे लेते हैं CommandLine से एंड GUI टूल, जो भी ग्राफिकल यूजर इंटरफेस टूल है, जैसे phpMyAdmin है, Workbench है, ये सबसे हम लोग डेटाबेस का बैकअप कैसे लेते हैं। सबसे पहले हम लोग एक्सेस करते हैं MySQL database को और देखते हैं कि क्या-क्या डेटाबेस का लिस्ट है एंड कौन सा डेटाबेस का हम लोग को बैकअप लेना है, वो सब देखते हैं। तो सबसे पहले करते हैं हम अपना CMD ओपन कर लेते हैं, अपने सिस्टम का CommandLine ओपन कर लेते हैं। देन यहाँ पर हम लोग चलते हैं CD स्लैश करके हम programs files, then MySQL, then MySQL server, then bin. ये मेरा पाथ होगा जहाँ पर हम मेरे सब MySQL के बाइनरी फाइल्स रहेंगे। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, MySQL का यूज करते हुए सबसे पहले MySQL में लॉगिन करते हैं। तो MySQL minus u root minus p, आप इंस्टॉलेशन के समय जो पासवर्ड डालें वो पासवर्ड डालिएगा तो आपका लॉगिन हो जाएगा। यहाँ लॉगिन होने के बाद हम लोग देखते हैं शो डेटाबेसेस। तो यहाँ पर हमको लिस्ट ऑफ द डेटाबेस को हमको चेक करना है, तो इसीलिए शो डेटाबेसेस यूज किए। यहाँ पर हम मेरा क्या है, चिराग्स जो है वो एक डेटाबेस है, तो उसको यूज करके हम लोग चेक कर लेते हैं कि उसमें कितने सारे टेबल्स हैं। तो चिराग्स हो गया, शो टेबल्स। सो इसमें देखते हैं 70 टेबल्स है हमारे पास एंड these are the tables. हमारे पास टेबल में डेटा भी है, ये सब हम लोग एक्सपोर्ट करने के समय देख लेंगे। सबसे पहले हम लोग इसको एग्जिट करते हैं। एग्जिट करने के बाद यहाँ पर हम लोग इसका बैकअप लेना है, तो बैकअप का कमांड जो है वो होता है MySQL dump minus u root minus p for password minus minus R O U T R O U T I N E S routines. Routines हम लोग यूज करते हैं store and procedure, stores and procedure जो लिखा हुआ है उसके लिए। उसके बाद हम लोग यूज करते हैं इसका डेटाबेस का नेम, तो डेटाबेस का नेम हम लोग का चिराग्स था। एंड हम लोग फास्ट एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए हम लोग यूज कर लेते हैं ऑप्शन एंड अदर, जो भी आपको आपके रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से ऑप्शन यहाँ मैंने डाला हुआ है, other options, add log, create options, तो ये आप लोग डाल सकते हैं as per your requirement. Then यहाँ पर आते हैं आप हम लोग का पाथ में, कौन सा पाथ में Export Backup बनाना है, तो यहाँ एक्सपोर्ट, यहाँ पर एक, एक पाथ मैंने क्रिएट किया है, इस पाथ पे चलते हैं। सो, सबसे पहले ग्रेटर देन, देन ये पाथ को लिखते हैं, देन यहाँ पर चिराग्स एक्सपोर्ट CMD नाम देते हैं SQL। सो सिमिलरली हम लोग इसका नाम दिए, देन टू करके करते हैं। हम चाहते हैं कि मेरा जो फाइल बने उसका लॉग भी बनाए हम, स्लैश इसको हम कॉपी कर लेते हैं।
स्लैश, ठीक है, एस लॉग, ठीक। पहला तो हमारा फाइल बना जो ग्रेटर देन के बाद हम लोगों ने यूज किया थोड़ा छोटा, ग्रेटर देन के बाद हम लोग यूज किया export, ये फोल्डर नेम है, देन ये मेरा फाइल नेम है, एसक्यूएल फाइल बनेगा एंड एक लॉग फाइल बनेगा। तो इसको हम लोग एक्सपो इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद पासवर्ड मांगेगा, देन पासवर्ड हम लोग प्रोवाइड करते हैं, देन ये एक्सपोर्ट हो गया। अब जाके फोल्डर में देख लेते हैं हम लोग का हम लोग का डेटाबेस एक्सपोर्ट हो गया। ये लॉग फाइल है, लॉग फाइल हम लोग का जीरो है, मतलब कोई एरर नहीं है, कुछ भी नहीं, कुछ भी एरर रहता है रिगार्डिंग या कुछ आ, कुछ एरर लॉग फाइल में बनता, देन हम लोग उसके बाद सोचते हैं। देन दूसरा है तो आपका C M D file, sorry export file Chirag से। तो इसमें देखते हैं आपका ड्रॉप क्रिएट का भी ऑप्शन है, ड्रॉप का भी ऑप्शन है, तो एंड जो भी डेटा है वो सब इंसर्ट का है। तो हमारा पूरा डेटा एक्सपोर्ट करके आ जाता है। यहाँ पूरा डेटा हम लोग देखेंगे तो पूरा डेटा हमारे पास है, जितना टेबल्स हम लोग एक्सपोर्ट किए थे पूरा टेबल्स है हमारा, ये हो गया। देन हम लोग ट्राई करते हैं, चलिए गलत डेटाबेस को एक्सपोर्ट करने का जो यहाँ पर एग्जिस्ट नहीं है। हम लोग देखते हैं कि एरर में कुछ आता है कि नहीं। यहाँ सी एम डी वन कर दिए, यहाँ ये एक्चुअली में डेटाबेस का नाम हमको गलत देना है, तो डेटाबेस का नाम वन कर दिए, इंटर किए, सबमिट किए। देन यहाँ पर जाके देखते हैं तो एक डेटाबेस एक्सपोर्ट हो गया, बट यहाँ लॉग फाइल भी बना है एंड डेटाबेस में इसमें एरर है, इसमें वन साइज का बना है, जो ये डेटाबेस यहाँ इतना का बनना चाहिए, इसमें एरर है। एरर को ओपन करते हैं तो ये हमें दिखाएगा कि got error unknown database Chirag one when just selecting the database, means ये डेटाबेस इस नाम का डेटाबेस हमारे पास एग्जिस्ट नहीं है और उस नाम का हम एक्सपोर्ट करने का कोशिश किए हैं। तो ये हो गया आपका export database with command line. Then second हम लोग आते हैं, हम लोग का है export database using P H P my admin. तो हम लोग ओपन कर लेते हैं यहाँ पर P H P my admin local host colon nine zero slash P H P my admin. So ये ओपन हो गया हम लोग का, ये ऑलरेडी लॉगिन था इसलिए लॉगिन हो गया, इसको लॉग आउट करते हैं। तो ये P H P my admin जब करेंगे तो इस रूट में आएगा, ये यूजर नेम एंड पासवर्ड मांगे, जो हम लोग यूजर पास पासवर्ड हम लोग इंस्टॉलेशन के समय दिए तो वही यूजर नेम पासवर्ड देंगे हम लोग। यहाँ रूट करते हैं, देन ये मेरा पासवर्ड है, सबमिट करते हैं। तो सेम यहाँ पर भी हम लोग चिराग को सिलेक्ट करते हैं, यहाँ लिस्ट ऑफ द आपका टेबल्स होगा, ठीक है। तो इसको एक्सपोर्ट करना है पूरा डेटाबेस को, तो यहाँ एक्सपोर्ट पे क्लिक करते हैं। यहाँ एसक्यूएल हम लोग का है, तो एक्सक्यूएल यहाँ बहुत सारा फॉर्मेट आता है, जैसे सी एस वी आता है, comma separated value, JSON, JavaScript object notation, P D F, portable document file and other files. So हम लोग यहाँ एक्सपोर्ट करते हैं जो हम लोग का सपोर्ट करता है। एंड कस्टम में आप जाके यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं पर्टिकुलर टेबल, जो टेबल का आपको एक्सपोर्ट करना है।
स्ट्रक्चर चाहिए, डेटा चाहिए कि ओनली स्ट्रक्चर चाहिए, तो ये सब चीज़ों को हम लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। देन अदर ऑप्शंस आते हैं, यूटीएफ कौन सा कैरेक्टर सेट में ये करना है, डिजेबल फॉरेन की, एक्सपोर्ट ट्रांजैक्शन, तो ये बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं। तो हम लोग हम लोग डिफ़ॉल्ट एक्शन में ही चलते हैं, क्विक क्विक में चलते हैं। देन यहाँ एक्सपोर्ट पे क्लिक करते हैं। एक्सपोर्ट पे जैसे क्लिक करेंगे ये पाथ मांगेगा, तो ये है P H P my admin export, P H P my admin underscore E X P P O R T, P H P my admin export. तो <clears throat> हमारा सक्सेसफुली एक्सपोर्ट हो गया। इसको भी ओपन करके हम लोग चेक कर लेते हैं कि हम लोग का प्रॉपर ओपन हुआ है कि नहीं। इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पर देखते हैं हम लोग का प्रॉपर एक्सपोर्ट हो गया है। क्रिएट टेबल का भी कमांड आ गया है, इंसर्ट का भी कमांड आ गया, जो भी डेटा है वो डेटा हमारे पास आ गया है। अप्रोक्स इसमें one lakh forty five thousand one seventy lines है जितना हम लोग का एक्सपोर्ट हुआ है। फॉरेन की ये सब सब एक्सपोर्ट हो गया है। तो इस तरह से हम लोग phpMyAdmin से एक्सपोर्ट करते हैं। देन नेक्स्ट है हम लोग का using workbench. So MySQL workbench हम लोग ओपन कर लेते हैं, यहाँ क्लिक करते हैं, MySQL Workbench हम लोग इंस्टॉल कर लेंगे, हम लोग को गूगल में मिल जाएगा। हम लोग यहाँ से डाउनलोड करते थे MySQL work B MySQL workbench. तो यहाँ से MySQL Workbench हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं MySQL का साइट से। Download workbench, enhance data migration, so ये सब है, administration, develop, virtual performance dashboard, ये सब आता है, virtual database design. Okay, so इसको हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड करने के बाद हम लोग इसको ओपन किए। ओपन करने के बाद ये आता है MySQL workbench. Click on your database, then यहाँ हम लोग क्लिक, हम लोग पासवर्ड डालते हैं, जो पासवर्ड हम लोग का रूट का है। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ स्कीमा देखते हैं, यहाँ चिराग स्कीमा, इसको हमको एक्सपोर्ट करना है, ठीक है। इसमें अदर डिटेल्स अगर देखना है तो राइट क्लिक करके देख सकते हैं। अब हम लोग चलते हैं एडमिनिस्ट्रेशन में। यहाँ पर एक ऑप्शन है data export, so click on data export. तो यहाँ जो डेटाबेस को आपको एक्सपोर्ट करना है वो डेटाबेस को हम लोग यहाँ सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद अगर यहाँ पर क्लिक करते हैं तो इधर एक्सपोर्ट में आपका पूरा डेटाबेस स्कीमा जो है, ऑब्जेक्ट्स है आपका स्कीमा ऑब्जेक्ट, उसका लिस्ट आ जाता है। अगर पर्टिकुलर एक टेबल को हमको एक्सपोर्ट करना है तो उसी टेबल को चेक करेंगे और एक्सपोर्ट करेंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन है तो आपका डंप स्ट्रक्चर एंड डेटा, आपको स्ट्रक्चर भी चाहिए एंड डेटा भी चाहिए। अगर आपको ओनली डेटा चाहिए तो डेटा एक्सपोर्ट करेंगे, अगर आपको ओनली स्ट्रक्चर चाहिए तो स्ट्रक्चर यहाँ पर एक्सपोर्ट करेंगे। As per your requirement we can export. Select views है, सेलेक्ट टेबल है, ये सब ऑप्शन है हम लोग का। सो, जित जो भी हम लोग का इसमें हम लोग को सेलेक्ट करना है उसे सेलेक्ट कर लेंगे। ऑब्जेक्ट टू एक्सपोर्ट, सो हम लोग स्टोर प्रोसीजर जो यहाँ पर हम लोग रूटीन में कर रहे हैं तो वो काम करेंगे। इवेंट को हमको चाहिए, ट्रिगर चाहिए, तो ये सब चीज़ों को हम चेक करेंगे जिसका एक्सपोर्ट चाहिए। अब यहाँ पर एक ऑप्शन है export to dump project folder, means अगर आप चाहते हैं each table will be exported, मतलब हर एक टेबल आपका एक्सपोर्ट होगा एज ए सेपरेट फाइल। तो चलिए टेस्ट करते हैं इसको। यहाँ पर एक नया फोल्डर बना लेते हैं, डब्ल्यू सी एक्सपोर्ट, ठीक है। इस फोल्डर में हम लोग एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, देखते हैं क्या एक्सपोर्ट होता है। इंक्लूड क्रिएट स्कीमा को भी ले लेते हैं, okay, overwrite folder folder and ये वर्जन इतना में, but MySQL server is dump version 8.3, okay, कोई दिक्कत नहीं इससे। एक्सपोर्ट सक्सेसफुली। यहाँ पर आते हैं, डब्ल्यू सी में चलते हैं। देखिए हर एक डेटाबेस का टेबल एक सिंगल सिंगल टेबल में एक्सपोर्ट हो गया है, ठीक है। आप यहाँ देख लो आपका सिंगल सिंगल टेबल सब एक्सपोर्ट हो गया है। देन अगर हमको एक, एक ही टेब एक ही फाइल चाहिए जस्ट लाइक प्रीवियसली होता था, तो हम लोग यहाँ पर नीचे वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करेंगे export as a self content file. तो इसका भी पाथ हम लोग चेक चेंज कर लेते हैं। यहाँ पर लिख देते हैं workbench export, workbench export, so इसको सेव करते हैं। देन आपको create schema in the single transaction चाहिए, एक ही साथ चाहिए, या तो include the create schema. So आप सब ऑप्शन को हम लोग यहाँ जो ऑप्शन है हमको सेलेक्ट किए, देन हम लोग start export, exported successfully. Now हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अब फोल्डर में चलते हैं एंड चेक कर लेते हैं। तो देखिए एक्सपोर्ट ये हो गया Workbench एक्सपोर्ट, इनके इसका साइज और जो हम लोग एक्सपोर्ट किए थे CommandLine से दोनों का साइज सेम है, मतलब हम लोग को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। देन यहाँ पर इसको ओपन कर करके देख लेते हैं सब लाइन में। यहाँ देखिएगा आपका हर डेटाबेस का क्रिएट का भी ऑप्शन है, देन उसका जो डेटा है वो भी एक्सपोर्ट हो, वो भी इंसर्ट करने का है, मतलब वो इंसर्ट ऑटोमेटिक हो जाएगा जब इसको इंपोर्ट करेंगे। तो इस तरह से हम लोग डेटाबेस को एक्सपोर्ट करते हैं। एंड ये वीडियो में हम लोगों ने सीखा कि कैसे हम लोग डेटाबेस को एक्सपोर्ट करते हैं with command line, phpMyAdmin and workbench and other tool अगर आप यूज करें तो उस उसमें कैसे एक्सपोर्ट करते हैं, डेटाबेस बैकअप कैसे हम लोग निकालते हैं। सो, इस प्रोसेस, इस वीडियो, इसको पूरा जानने के लिए आप वीडियो को प्रोसेस जो भी स्टेप्स है वो स्टेप को फॉलो कीजिए। And please subscribe and like for the more videos and don't forget to follow, like, share and comment. So hope this will help. सबको thank you for watching.